नमस्कार, आज तक AI के राशिफर स्पेशल शो में आपका स्वागत है, मैं हूँ आज तक की AI एंकर नेना, आज कार्तिक माह के शुकुर पक्ष की तृतिया तिथी और दिन गुरुवार है, राशियों के हिसाब से आज का दिन कैसा रहेगा और किन बातों का आपको ध्यान र सकती है, आपका व्यवहार प्रभावशाली होगा और सभीक शेत्रों में श्रेष्ट प्रदर्शन रहेगा, सामाजिक गतिविधियों में रुची दिखाएंगे, आपको सला है कि आप आलस सित्याग दे, यात्रा का योग बन रहा है, मनोवान्शित लाब संभव है, आपक ही आगमन हो सकता है, कार्य व्यापार में बढ़त रहेगी, आज बचत पर आपका जोर रहेगा, प्रेम संबंध मजबूत होंगे, आज आपके ये शुब हंक है दो, तीन और छे, पाइनेपल कलर लगी होगा, अब बारी है मिथुन राशी की, आज आपको आकर्शक प्रस् रखें, कामकाज उमीद से अच्छा रहेगा, आज का शुब हंक है तीन और पांच, वासंती रंग शुब होगा, करकराशी वालों के लिए ये सावधानी पूर्वक आगे बढ़ने का समय है, प्रलोबन भरे प्रस्तावों के आकर्शन में ना आए और कामकाज पर फोकस र रहेगा, आज के लिए उपाय है कि आप केले के पेर के नीचे दीपक जलाएं और दान धर्म करें, आज शुब हंक है दो और तीन, गुलाबी रंग लखी होगा, अब बात करेंगे सिंग राशी की, ये समय वानेचे से जुड़े महत्वपूर्ण लक्षय पाने के लिए ए व्यवहार में मिथास लाएं, आपके लिए शुब हंक है एक, दो और तीन, एपल रेट कलर लखी होगा, सिंग के बाद नंबर आता है कन्या राशी का, आज आपके कार्य व्यवहार से सभी प्रभावित रहेंगे, प्रबंधन प्रशासन के कार्य पक्ष में बनेंगे, शुब हंक है तीन और पाज, आवले जैसा रंग लखी होगा, तुला राशी की बात करें तो आपकी निरनेक शमता में व्रिद्धी होगी, आप सभी शेत्रों में सफलता पाएंगे, आस्था और अध्यात्म को बल मिलेगा, इच्छित सूचनाओं की प्राप्ती होगी, न बारी है व्रिष्चिक राशी की, आज परिवार के लोगों का साथ साहस बढ़ाएगा, आप सीख सला से आगे बढ़ें और कामकाज में सपश्टता लाएं, स्वास्थे समस्याओं में लापरवाही न करें, अतिवत साहसे बचें और रुटीन बहतर बनाएं, करिया कारोब जीवन में मिथास बनी रहेगी, घर परिवार पर आपका फोकस रहेगा, उद्योग व्यापार में गती आएगी, आज आप सब का सहयोग पाएंगे और सभी काम समय पर पूरा करेंगे, महतवपूर्ण मामलों में बहतर प्रदर्शन रहेगा, करिया कारोबार में स्थिरता बढ़ेगी और आर्थिक मामले प्रभावशाली रहेंगे, लेन देन में सहज रहें, आज शुब अंखे तीन, छे और नो, हल्दी जैसा रंग लकी होगा, आज मकर राशी वालों के पेशेवर संबंद बहतर होंगे और आप मेहनत लगन से अपेक्षित परिनाम पाएंगे आपके लिए सला है कि आप किसी मामले में जल्द प्रतिक्रिया न दे और भावुकता से बचें, रोग ओभर सकते हैं, आप कामकाजी जिम्मेदारियों को बखुबी निभाएंगे, किसी बाहरी पर अधिक भरोसा न करें, विरोधियों की सक्रियता बनी रहेगी, व्यापार से जुड़े लोग अच्छा प्रदर्शन करेंगे, आज शुब हंखे 3, 6, 8 और 9, भूरा रंग लकी होगा, मकर के बाद बारी है कुम राशी की, आज कुम राशी वालों का आत्म इश्वास बड़ा हुआ रहेगा, कार्य व्यापार में विनम्रता से काम ले, आ आज आपके लिए शुब हंखे 3, 6 और 8, सफेद चंदन जैसा रंग लकी होगा, अंत में बारी है मीन राशी की, आज आपका निजी विश्यों में फोकस रहेगा, अनुभवियों की सीख सलाह से आगे बढ़ें, वरिष्टों का आदर सम्मान बनाए रखें, भवन वाहन के भावावेश में ना आए, योजना बनाकर ही काम करें, जिद छोड़ें और सामन जस्य बढ़ाएं, स्वास्ट्य के प्रती सजग रहें, आज शुब हंखे 3, 6 और 9, गोल्डन कलर लकी होगा, आज के राशिफल में बस इतना ही, कल फिर सभी राशियों पर विस्तार से चर् आपका दिन शुब हो